नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पे। देख सकते हैं दैनिक जागरण के फ्रंट पेज पर शिक्षकों की ऑनलाइन उपस्थिति पर रोक की खबर आई है। सिर्फ मामला सिर्फ मामला ये है कि इस वक्त सरकार बैकफुट पर इस वजह से है क्योंकि मीडिया और विपक्ष अच्छा खासा कवरेज इस मैटर को दे रहा है, जिसको देखते हुए शिक्षकों की ऑनलाइन उपस्थिति को फिलहाल रोक दिया गया है। पूरी खबर पढ़ेंगे फिर बात करेंगे। एक वीडियो और बनी थी, दोनों को साइड बाय साइड ज़रूर कंपेयर कर लीजिएगा। तो मुख्य सचिव के साथ हुई बैठक के बाद अग्रिम आदेश तक पुरानी व्यवस्था बहाल रहेगी। विद्यालयों में ऑनलाइन उपस्थिति का विरोध कर रहे प्राथमिक शिक्षकों को फिलहाल राहत मिल गई है। सरकार ने अपने इस आदेश को स्थगित करते हुए निर्णय लिया है कि इसे लागू करने से पहले विशेषज्ञ कमेटी का गठन करके उसकी राय ली जाएगी। मंगलवार को मुख्य सचिव मनोज कुमार सिंह की अध्यक्षता में शिक्षा विभाग के अधिकारियों व शिक्षक प्रतिनिधियों की बैठक के बाद ऑनलाइन उपस्थिति को अग्रिम आदेश तक स्थगित करने का आदेश जारी कर दिया गया है। अगले दो दिनों के भीतर विशेषज्ञ टीम कमेटी का गठन कर लिया जाएगा, जो शिक्षकों की मांगों और व्यवहारिकता को देखते हुए कोई सर्वमान्य फार्मूला तय करेगी। अभी हाजिरी की व्यवस्था पूर्ववत रजिस्टर पर रहेगी। दूसरी और और संयुक्त मोर्चा ने इसके क्षणिक जीत बताते हुए आंदोलन जारी रखने का निर्णय लिया है। प्रदेश में प्राथमिक शिक्षकों, शिक्षा मित्रों और अनुदेशकों की संख्या छः लाख से नौ छः लाख नौ हज़ार है, जो ऑनलाइन उपस्थिति के आदेश के आक्रोशित थे और गत आठ जुलाई से संयुक्त रूप से इसके विरोध में प्रदर्शन कर रहे थे। इसको देखते हुए ही मंगलवार को लोक भवन स्थित मुख्य सचिव कार्यालय कक्ष में बैठक बुलाई गई थी। इसमें शिक्षक, शिक्षा मित्र, अनुदेशक संयुक्त संघर्ष मोर्चा के पदाधिकारियों ने अपना पक्ष रखा। उत्तर प्रदेशीय प्राथमिक शिक्षक संघ के अध्यक्ष दिनेश चंद्र शर्मा ने कहा कि शिक्षक काफ़ी दूरस्थ व दुर्गम क्षेत्रों में स्थित स्कूलों में पढ़ाते हैं। ऐसे में थोड़ी सी देर होते पर उनका पूरा वेतन काटना उचित नहीं है। उन्होंने शिक्षकों को अवकाश व तीस अर्जित अवकाश की सुविधा देने की भी मांग उठाई है। प्रमुख सचिव बेसिक शिक्षा एम के एस सुंदरम ने तर्क दिया कि पंद्रह राज्यों में ऑनलाइन उपस्थिति की व्यवस्था लागू है। सर्वाधिक आबादी वाले राज्य में भी शिक्षक व छात्रों की ऑनलाइन उपस्थिति और मिड डे मील खाने की जो विद्यार्थियों की ऑनलाइन ब्यौरा उपलब्ध कराया जा रहा है, इस तरह से इसे लागू कराया जाएगा। सभी स्कूलों को बारह तरह की सूचनाओं जो जो रजिस्टर्स होते हैं उनको भी ऑनलाइन पोर्टल पर उपलब्ध कराना होगा, जो दो दो टैबलेट इसी वजह से दिए भी गए हैं। तय हुआ कि अब शिक्षकों की उपस्थिति को छोड़कर ग्यारह सूचनाएं, जिसमें छात्रों की उपस्थिति व मिड डे मील का ब्यौरा इत्यादि शामिल है, उसे ऑनलाइन ही भेजना होगा। बैठक में अपर मुख्य सचिव माध्यमिक शिक्षा दीपक कुमार व महानिदेशक स्कूल शिक्षा कंचन वर्मा के अलावा उत्तर प्रदेश के प्राथमिक शिक्षक संघ के पदाधिकारी भी मौजूद रहे। अब मामला देखिए क्या है, फिर से वही बात उठ के आ गई देखिए, जब मांगों को रखा गया है उस मांग में कहीं पर भी ऑनलाइन सीएल को निरस्त करने जैसी बात नहीं कही गई है, लेकिन फिर भी बार-बार पेपरों में और न्यू मीडिया में ये दिखाया जाता है कि ऑनलाइन उपस्थिति का विरोध हो रहा है, जबकि ऐसा नहीं है। साफ संघ के द्वारा कहा गया है ऑनलाइन उपस्थिति लगाइए लेकिन सुविधाओं के साथ। जैसे बाकी लोगों को सुविधा दी जाती है, online attendance ली जाती है, वैसे ही यहाँ भी online attendance लगाइए लेकिन सुविधाओं के साथ। आप हमको हाफ सी एल दीजिए, आप हमको तीस ई एल दीजिए, आप हमको चिकित्सा दीजिए और एक सही साठ पूरा आदेश निकालिए जिसमें online attendance कब से कब तक, कितनी छूट, कितने बजे तक छूट, कितनी बार छूट या नहीं, जो भी है वो एक पूरी आदेश के तौर पर एक ऑर्डर निकालिए जिसमें पूरी नियमावली लिखी हो। देखिए, मौखिक तौर पर पेपर में छाप देने से काम नहीं चलता कि साढ़े आठ तक कर लीजिए, नौ तक कर लीजिए, दिन में एक बार कर लीजिए। सरकारी काम आदेश से चलते हैं। एक आदेश निकालिए, पूरा ऑर्डर बनाइए और शिक्षक मानने को तैयार है। कोई शिक्षक ये नहीं कह रहा कि online attendance मत लगाइए, बिल्कुल लगाइए, सुविधाएं दीजिए और हमसे कार्य लीजिए। जो और तीस कार्य कराए जाते हैं, आपका जनगणना, बाल गणना लेकर वगैरह वगैरह तीस काम अन्य कराए जाते हैं, उनमें भी कटौती करिए और आप online attendance लगाइए, पढ़ाई करवाइए। क्या दिक्कत है? शिक्षक बने ही पढ़ाने के लिए हैं, अन्य कार्य करने के लिए नहीं बने हैं। लेकिन क्या कर सकते हैं, बेसिक की स्थिति बहुत गड़बड़ है। उम्मीद है इस बार आंदोलन के बाद बदलाव बेसिक में देखे जाएंगे और ये फ्यूचर डिसाइड करेगा बेसिक शिक्षा परिषद के शिक्षकों का। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको दिन शुभ हो।